आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में देखे दोस्तों इगनु की तरफ से रिजल की एक नई अपडेट आ गई है जैसे आप सबको पता होगा आज है दो फरवरी 2023 और दो फरवरी को इगनु ने एक बार फिर से रिजल को अपडेट कर दिया है आज भी बहुत बड़ी अपडेट है आज भी बहुत ही सारे बच्चों का रिजल को अपडेट कर दिया है जैसा कि आप सको दिख भी रहा होगा कि यहाँ पर इस्टेटर जो आपका फरवरी टू तक सो कर रहनी दो फरवरी तक जो है रिजल को अपडेट कर दिया है आज भी मैंने बहुत स जरूर हैं ठीक है मैंने रिजल्ट को चेक किया था और आज का जो रिजल्ट है उसमें जैसे आप सब को पता होगा कि जो पिछली अपडेट थी वो 31 जनवरी को आई थी ठीक है तो एक तारीक को भी बहुत सारा रिजल्ट अपडेट किया गया था एक फर्वरी को बट उस दि लाइब नहीं हुआ था पोर्टल को नहीं किया गया था रिजल्ट आज आया है लेकिन एक तारीक बारी रिजल्ट भी काफी हम आज हमें देखनों को मिले हैं और दो तारीक का रिजल्ट भी हमें देखनों को मिला है तो मैंने भी काफी रिजल्ट चेक किया था अगर आपक लिक दे रखा है, वहाँ से जा करके डारेक्ट आप रिजल्ट को चेक कर सकते हैं, जैसे आप उस लिंक पर जाएंगे तो परकार से आपका पोर्टल खुल जाएगा, और आपको सिंपली साइक काम करना पड़ेगा, यहाँ पर आपका इन्रोल्मेंट नंबर जाओगा, चाहे है, आप सभी लोग जा करके अपने अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं, चलिए मैं आपको प्रूप के तवर पे जो मैंने रिजल्ट चेक किया था, वो भी मैं आपको सो करके दिखा देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर आपको दिसंबर 2020 स्टेट देखिए, आपको दो फरव होती है, ठीक है, अगर आप देखेंगे तो इनका जो रिजल्ट है, देखिए, दो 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 हजार तेस, यानि दो फरवरी को, यानि आज ही के दिन इनका रिजल्ट आया है, और इनको बी ग्रेड मिला है, बी ग्रेड का भी मतलव था, 60 प्लस माक्स होते हैं, यानि इनको भी पास कर दिया है, और आज ही इनका रिजल्ट डिक्लियर कर दिया, चलिए, नेक्स्ट इस्टूडेंट का देख लेते हैं, अगर आप देखेंगे तो इनका आज एक रिजल्ट आया है, जो कल देखो, एक दो हजार तेस आप देख सकते, बी एच डी एस पचास में थे, 39, 49 मार्क्स हैं, आप देख सकते, ग्रेड काड में इनका 78 मार्क्स सो करेगा, ठीक है, काफी अच्छे मार्क्स हैं, काफी वेहतरीन मार्क्स हैं हैं, आप देख सकते हैं, एक फरवरी को रिजल्ट अपडेट किया गया था, बटे आज सो कर रहा है रिजल्ट, ठीक है, चलि आप देख सकते हैं पहला जो इनका रिजल्ट है यहां पर देखेगा BHDC 133, 100 में से इनके 63 मार्क्स आए हैं ठीक है और नेक्स्ट अगर आप देखोगे तो रिजल्ट आज आया है दूसरा इनका जो एक रिजल्ट और डिकलियर किया गया है BHDS 184 आप देख सकते हैं 50 में थे 28 मार्क्स आए हैं ठीक इस यह भी रिजल्ट इनका 122031 फर्वरी को आया है आज ही के दिन इस भी रिजल्ट को डिकलियर किया गया इनका भी आज के दिन दो रिजल्ट आया है और दोनों में ठीक है दो फर्वरी 2023 का सो करोगा जैसे आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर अगर आप प्रोग्राम देखेंगे साइटिफिकट प्रोग्राम है ठीक है आज इनका एक रिजल्ट डिकलियर कियागा आप देख सकते हैं 2023 आज का है दो फर्वरी का आपको NES102 में इनका अगर आप ग्रेड गेंगे तो इनका B है B ग्रेड का मतलब बता 60 प्लस मार्क्स ठीक है इसमें ग्रेडिंग चलती है कुछ प्रोग्राम में इगनू में तो D ग्रेड तक पास होता है ठीक है तो ए भी पास है इनका B ग्रेड आया है काफी अच्छा ग्रेड आया है चलिए next student का मैं आपको दिखा देता हूँ रिजल्ट में आपको देखा दिसंबर 2022 स्टेटस आपको दो फरवरी 2023 का ही यहाँ पर आपका सो कर रहा होगा देख सकते हैं जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर प्रोग्राम इनका साइटिफिकेट इनका भी वही आया है देख सकते हैं NES 102 में अगर आप देखेंगे इनका भी B ग्रेड ही आया है और आज ही के दिन इनका रिजल्ट डिकलियर कियागा आप देख सकते हैं दो फरवरी 2023 आज के दिन आया है B ग्रेड मैंने आपको इसे बता है कि B ग्रेड का मतलब 60% माक्स होता है इनको भी पास कर दियागा आज इतने भी मैंने रिजल्ट किये जादत रिजल्ट में जो बच्चे थे उनको पास ही थे ठीक है नेक्स्ट एक और मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूं December 2022 देखेगा इस चेट से आपको दो फरवरी 2023 का ही सो करो गया यहाँ पे जैसे आप नीचे आएंगे यह भी सर्टिफिकट प्रोग्राम है इनका भी NES102 में अगर आप देखेगे तो इनका भी जो ग्रेड है वो भी ही आया है रिजल्ट आज के दिन ही डिकलेर किया गया है दो फरवरी 2023 आज के दिन ही रिजल्ट आ है तो आप सभी लोग भी जा करके अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं जिस भी स्टूडेंट का भी रिजल्ट नहीं आया है आप वेट कर लिजे आपका भी रिजल्ट बहुत ही जल्ट आ जाएगा ठीक है इस स्टूडेंट का देखेगा दिसमबर 2022 ठीक है इस चेटर आपको आज का ही दो फरवरी 2023 का ही दिख रहा होगा जैसे आप नीचे आएगे तो इनका एक रिजल्ट आया है आज के दिन आप देख सकते हैं बी एच डीसी वन थर्टी टू हंडेड में से थर्टी एट माक्स आ हैं अच्छे से पढ़के जाय करो इतना मैं पढ़ाता रहता हूँ पढ़ाए तभी आपके बहुत जादा माक्स आएगे बाई बीना पढ़े नंबर नहीं आता है ठीक है दिसमबर 2022 एक जाम रिजल्ट इस्टेटस आपको दो फर्वरी आज का इस दिन का ही देख रहा होगा 2023 का जैसे आप नीचे आएंगे तो ये भी बी एजी के ही स्टूडेंट आप देख सकते हैं आज इनका एक रिजल्ट है बी एच डी ए वन फोट्टी थ्री में अगर आप देखेंगे तो 64 माक्स है इनके कितने 64 माक्स है है और ये पास है आप देख सकते हैं काफी अच्छे माक्स होते हैं 60 प्लस अगर आपका है तो एक दो 2000 यानि एक फर्वरी के भी इनका रिजल्ट डिकलियर के लिए आगा है देखी ऐसा है आप सभी का रिजल्ट भी बहुत जल्ड डिकलियर हो जाएगा फर्वरी के महीने में तो बहुत सारी अपडेट आने वाली है तो आप सभी लोग चिंता मत कीजए आप सभी का रिजल्ड भी बहुत जल्द आ जाएगा दूसरी बात रही कि आपको जो revaluation के लिए apply करना या photocopy के लिए apply करना है उसका portal भी बहुत ही जल्द open होने वाला है ठीक है उसका portal मैं अगर मानता हूँ मेरी तरफ से अगर मानोगे कल open हो गया तो ठीक है नहीं तो Monday को जरूर आपका revaluation का portal open हो जाएगा और मैं उसको बीडियो जब मैं बनाओगा result की तो उसमें आपको जरूर बता दूँगा कि revaluation यानि photocopy के लिए जो आपको apply करना है रिचेकिंग आपको करवानी है ठीक है जो December 2022 वाला portal बहुत ही जल्द open वाला होने वाला है साथ कल अगर हो गया तो क्योंकि Friday है कल फिर बीच में दो दिन की छुटी हो जाएगी क्योंकि सनिवार संडे की नहीं तो Monday तक अगर मैं बोलूँगा तो confirm हो जाएगा लेकिन कल भी होने के chances बहुत ज़्यादा है क्योंकि उस पोर्टल में changes हो रहे हैं जब फटा फट और कल तको पोर्टल साइद open हो जाएगा तो आप सभी लोग apply कर पाएंगे वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धनबाद अगर आपका कोई सवाल है तो comment box में मुझसे पूछ सकते हैं और आपसे request रहेगी चैनल को जरूर subscribe कीजेगा क्योंकि यहाँ पर result की हर update आप बताई जाती है और साथ में मैं आपको पढ़ाता भी रहता हूँ जितने भी BA के बच्चे है आप BA में आपका कोई भी subject है BAG में या BA owners के बच्चे हैं आप जरूर चैनल को subscribe कीजेगा क्योंकि मैं history, political, science, sociology, हिंदी, English जितने भी subject होते हैं सभी के classes यहाँ पर चलती रहती हैं तो चैनल को subscribe कर लिजेगा वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यबाद, thank you so much, जय हिंज, जय भारत